So hello friends, this is your host Rachit Panghal. I hope you all are fit and fine. So भाई आज का व्लॉग धमाकेदार होगा। I know मैंने आपको कहा था कि स्टोरी टाइम होगा ये, तो पता नहीं इस टाइम मुझे नहीं पता ये स्टोरी टाइम हो रहा है या क्या हो रहा है। मैं बिल्कुल रॉ वीडियो डालूंगा भाई। अभी अभी प्लान बन गया हमें, मेरे को ना फार्म के लिए मुर्गे लेके आ रहे थे। मुर्गे इन the sense कि भाई वो खाने खूने के लिए नहीं है भाई, वो फार्म में घूमने के लिए है। फार्म में घूमेंगे, छोटे मोटे जो इंसेक्ट्स वगैरह होंगे वो उनको खा लेंगे। तो इस वजह से कई दिनों से सोच रहा था मैं। फिर मैं पूछ के भाई मुर्गे कितने में होते हैं, 4-4 हजार रुपये मांग रहे यार पेयर के। इतने महंगे मुर्गे हो क्या रहे हैं। देखो यार, देखो इसको ना बुरा ना मानना, बट जैसे हम जैसे डॉग्स को खिलाते हैं मुर्गे तो यार वो मैक्सिमम से मैक्सिमम 200 रुपीज़ KG होते हैं, है ना। और मरने के बाद वैल्यू ज़्यादा होती है।
हाँ
<laughs> तो अगर 2 किलो का भी मुर्गा तो 400 रुपये का हुआ। चल थोड़ा थोड़ा बहुत और आगे दे देंगे 500 रुपये का एक मुर्गा, तो भी 1000 रुपये के होने चाहिए।
साइंस।
तो 4000 किस बात के मांग रहे हैं ये?
तो भाई मैं बताता रहा हूँ यार, अंडे ले आते हैं।
तो भाई ऐसा कुछ चल रहा है अभी। बट वो बात है, वो ना वो वाइट कलर वाले ब्रॉयलर होते हैं, हम सोच रहे हैं देसी या कड़कनाथ लेके आए। सो आज सर्च में चलते हैं, देखी जाएगी। आज तो मुर्गे लेके ही आए आज लेके चलते हैं।
आज राकेश
आज केज भी ठा लिया है क्या भाई, ये केज उन या तो ये केज उनका घर ही बन जाएगा। <laughs> तो राकेश भी कई दिनों बाद आया। भाई साहब दिखाना अपनी चोट कैसी लगवाई आपने। वाह भाई वाह, शाबाश शाबाश, काफी मेहनती लड़का ये, डॉग ने नहीं करा भाई, कहते कह दो।
काफी मेहनती लड़का है ना, ये स्पीड बहुत मारता है,
हाँ ये बाइक पे ना, वो बाइक इन्होंने नहीं ली थी अपाचे RR 310, तो उसका मुहूर्त कर दिया।
उसका मुहूर्त करे है।
2 लाख रुपए मोटरसाइकिल लेके
2000 का बना दिया।
2000 भी दे पल्ले तो दे के यार, यूं कह लो भाई साहब इसे खड़ी कर लो अंदर। तो ऐसा कुछ है, तो चलो चलते हैं। आज तो देखी जाएगी भाई, है मुर्गा ही लेके आओगे
राकेश को बनाना पड़ जाओ।
इसमें गाल के लाना भाई। थोड़ी थोड़ी ना हमारी हरियाणवी आ जाती है, हम कोशिश कर रहे हैं भाई हिंदी में बोलना है, हिंदी में बोलेंगे ताकि सारे लोगों को समझ आए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ
तो हिंदी में बोला कर राकेश, ठीक है? आपकी ये इंग्लिश है ब्रो। आपकी अपाचे RR 310 कैसी है?
वो बिल्कुल बढ़िया मेरी तरह।
तो भाई चलो चलते हैं और देखते हैं कैसा बनेगा प्रोग्राम। पर यार 4000 रुपए के यार, 4000 ये डॉग्स में कितने रुपए लगवा लो, बट भाई 4000 के ना हजम नहीं हो रहा है। मुर्गे 4000 रुपए के होया करा।
अरे भाई एक्स ले आते हैं यार, बता दे रहा हूँ भाई। दो की जगह चार ले आएंगे भाई।
एक्सप्रेस रोज उसका मुंह देखेंगे, निकले नहीं निकले अंडा।
सरप्राइज कब मिलेगा?
देखिए हाथ लगा के आ जा बेटे, आ जा आ जा।
पर भाई चिकन ऐसे लेके आएंगे कि मतलब कि पूरे एग्रेसिव हो, खुशी के पीछे पड़ जाए।
<laughs> मजा आया ना कि खुशी उसके पीछे पड़े, खुशी के पीछे वो पड़ने चाहिए, तब मजा आया।
ना कि वो खुशी का जरूर।
चलो देखी जाएगी, आज तुम लेके आओ। सो दोस्तों आज सेकंड डे है, उस वीडियो के बाद में हम गए ढूंढने गए, बहुत सारी चीजें देखी बट हमें पसंद नहीं आया। आज मैं घर पे आ गया तो घर पे मम्मी और ने मना कर दिया कि अभी नहीं लेके आने, तो उनको पता ही नहीं था शायद, मैंने बोला था, मेरे ध्यान में तो यूं था कि मैंने उनको बताया था, बट उन्होंने मना कर दिया नहीं लेके आने। सो भाई हाँ, तो अब स्टोरी टाइम बताता हूँ मैं कैसे कैसे हमें लेके आए। उससे पहले आपको दिखा देता हूँ क्या कर रहे हैं सारे। ये देखो खुशी, ईना मीना और उसकी मम्मी वो रही। पता चल गया इनको खेलने का टाइम दिया हुआ है मैंने, बाहर ही खेल लेंगे ताकि मैं अंदर रहूँ, नहीं तो मेरे को देख के मेरे पास आ जाते हैं। अभी ये खुद अपनी एक्टिविटीज, जो जो एक्टिविटीज कर सकते हैं कर लेंगे। ऐसे ही एक कपड़ा उठा लाए थे, ये दो टुकड़े कर लिए भाई कपड़े के इन्होंने, देख पा रहे हो आप? मैं बचा के आता हूँ कपड़े को। नहीं ना ईना, तू सिर्फ और सिर्फ कबाड़ करती है, सिर्फ और सिर्फ कबाड़, कभी कोई अच्छे काम नहीं करे तो नहीं ना। सो इनको खेलने देते हैं और फिर आपको बताते हैं ये हमारे पास कैसे आए। सो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि ईना मीना हमारे पास आए थे, ये नहीं नहीं ऐसे नहीं आए, ढंग से बैठ के बताता हूँ आपको। चलो। सो दोस्तों यहाँ बैठ के बात करते हैं आराम से, आप लोगों से भी बात करें कई दिन हो गए। तो अब बात करते हैं कि आपा ईना मीना की मम्मी और मौसी को क्यों ले गए अपने फार्म पे। सो आप लोग कहोगे कि भाई आपके पास अगर आपको गोल्डन रिट्रीवर पसंद थे तो आप ईना मीना को तो ले आए थे, दो dogs हो गए गोल्डन रिट्रीवर, और की क्या जरूरत थी, और इतने दिनों बाद क्यों लाए, लाते तो साथ में ले आते अगर वो ईना मीना की मम्मी और मौसी थी। सो कई सारी दिक्कतें थी। सो बात शुरू होती है आज से 4 महीने पहले, जब हम अपने नए पपीज लेके आए। ऑलमोस्ट 4 मंथ्स पहले, 3.5 से 4 महीने, मतलब 3.5 मंथ से 4 मंथ्स के आसपास, जब हम अपने नए पपीज लेके आए जिनका नाम है ईना मीना। सो हम अपने चैनल पे अपने वीडियोस तो चला ही सकते हैं। सो इस व्लॉग में मैंने दिखाया कि भाई हम 2 नए पपीज लेके आए हैं, और ये जो व्लॉग है ये 4 मार्च को डाला था मैंने। सो 4 मार्च को मैंने ये व्लॉग डाला था और व्लॉग मैं पपीज लेके आया था ऑलमोस्ट 2 या 2 मार्च या 1 मार्च में। और उस दिन मैंने ये पपीज देखे तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया, मुझे बहुत पसंद आए ये पपीज। तो भाई जो ये ओनर था, जो इन पपीज का ओनर था भाई अमित भाई, वो अपने सब्सक्राइबर निकले, अपनी आरपी फैमिली के मेंबर निकले। सो पहले मैं नहीं जानता था कि, और ना वो जानते थे कि मैं आ रहा हूँ। हम किसी थर्ड पर्सन के थ्रू गए थे वहां पे।
सो वहाँ जाते ही उन्होंने मुझे पहचान लिया, इवन मैंने मास्क भी पहना हुआ था, तो उन्होंने मुझे पहचान लिया और उन्होंने कहा कि आप तो रचित भाई हो। मैं हाँ जी। तो कहते मैंने खुद ये बच्चे आपकी वीडियोस देख देख के पाले हैं जो रजिया और सुल्तान है। तो मैं बहुत खुश हुआ भाई, बहुत अच्छा लगा। इसके अंदर मैंने दिखाया हुआ है कि ये देख, हाँ देख देख तेरे बच्चे देख ले। सो ये फीमेल है, यही अपनी जो आज अपने पास आई हुई है वही है ये फीमेल। सो इसमें मैंने बच्चे देख लिए थे। तो मेरा आइडिया था, मेरा प्लान था कि भाई हिसार के अंदर गोल्डन रिट्रीवर्स या पे इतना फोकस नहीं किया जा रहा, और गोल्डन रिट्रीवर बहुत अच्छी मतलब ब्रीड है जो जरूर हर पेट ओनर ने एक बार तो पालनी चाहिए, एक बार अपने घर में रखनी चाहिए। सो इस वजह से फिर मेरे दिमाग में आया जब पापा को भी पसंद है तो हम क्यों ना ईना मीना को ले आते हैं, ठीक है। तो ईना मीना तो हमारी फैमिली मेंबर है, तो हम उनके छोटे छोटे बच्चों को ले आए। सो बट तब ये भाई से बात हुई, अमित भाई से मेरी, तो इनके थोड़े इश्यूज थे जिस वजह से ये इनको आगे रख नहीं पा रहे थे। तो तब मैंने इन्हें कहा था कि भाई आप एक काम करो, मुझे ये बड़ी फीमेल भी दे दो साथ में, और ईना मीना भी मैं ले रहा हूँ, कोई इशू नहीं है। यूं नहीं है कि मैं ये नहीं लेऊंगा और वो लेऊंगा, मैं ये भी ले लूंगा और वो भी ले लूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, मेरे पास जगह की कमी नहीं है, हम अच्छी तरीके से रख सकते हैं। तो बट भाई ने कहा कि आप बच्चे अभी ले जाओ, अभी जो रजिया और सुल्तान है वो ऑब्वियस सी बात है, उन्होंने छोटी सी बच्ची करके पाली थी, इतनी बड़ी हुई है, जैसे थोर है वैसे उन्होंने पाली है वो। तो वो अपने फैमिली मेंबर्स से बात करके और फिर वो प्लान बनाएंगे, तब हम आपसे बात कर लेंगे। पर उन्होंने ये कहा कि हाँ भाई, जब भी मैं अगर इनको दूंगा तो पहल आपकी है, आपसे बात करूंगा मैं। सो कुछ समय पहले, समय भी बता देता हूँ मैं, जब हमारी हेलो बिल्कुल मतलब हेलो सही थी, उससे 10 दिन पहले बात हुई थी। उन्होंने ये कहा था कि रचित भाई आपने अगर लेनी है तो आप ले जाओ, अब मेरा मूड बन गया, अब मैं दे रहा हूँ। उनके कोई इश्यूज आ रहे थे भाई, फैमिली प्रॉब्लम थी, थोड़ा फाइनेंशियल इश्यू थे, इस वजह से उन्होंने कहा। तो और उनके ये था कि मैं आपको दूंगा क्योंकि मुझे दिखते रहेंगे बच्चे मेरे, और उन्होंने ये भी देखा कि ईना मीना की कैसी परवरिश हो रही है, तो इसलिए वो खुश थे। इवन वो इनके जो और ज्यादा प्राइस लग गए थे, दूसरे पेट शॉप ओनर्स भी दे रहे थे उन्हें, बट उन्होंने कहा कि नहीं, मैं पहले भैया से ही बात करूंगा मेरे से। तो उन्होंने मेरे को कॉल करा, फिर हमारी बात हुई, फिर मैंने कहा कि ठीक है भाई मैं आ जाऊंगा। तो थोड़ा बहुत आगे पीछे हुआ, तब मैं आपको कह रहा था कि सरप्राइज आने वाला है, सरप्राइज आने वाला है, याद है आपको? तो वो सरप्राइज यही था कि ईना मीना की मम्मी और मौसी हम लेके आ रहे थे। सो फिर कुछ समय बाद जब हमारी हेलो थोड़ी सीरियस थी, तब मुझे, क्योंकि मैंने एक हफ्ता पहले ही पोस्टपोन कर दिया था, पर मैं उस टाइम फिर मैं लेके आया, जल्दी गया और जल्दी लेके आया, मानू को भी साथ लेके गया था।
तभी मानू को नहीं पता था ना। सो ये प्रोसेस हुआ। तो अब आप क्लिप देख सकते हो जिस टाइम मैं पहली बार मिला अपनी ईना मीना की मम्मी से, जिनका नाम है रजिया और सुल्ताना। सो इनके नाम भी रिवील हो चुके हैं, आप अब क्लिप देखो। मैं पहली बार इनसे जब मिला था।
ये तो लगा नहीं जानते हैं।
हाँ बच्चे, हाँ हाँ, क्या नाम है इनका?
रजिया सुल्तान।
वही हरकत है ईना मीना वाली, इनकी भी यही हरकत है सेम। हाँ बच्चे, हाँ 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 हाँ, ले तुम दोनों ही हो।
<laughs>
हाँ सेम वही हरकत है। सो कैसी लगी हुई रजिया सुल्ताना? सेम ईना मीना वाली हरकतें हैं। अब मुझे पता चला ईना मीना की जो हरकतें हैं वो कहाँ से आई है। सेम रजिया और सुल्ताना की। ईना हमारी लाइट कलर की है और मीना डार्क कलर की है। सेम पैटर्न इनमें है। जो डार्क कलर वाली है ना वो आके पहले मिलती है, प्यार करवाती है, और लाइट कलर वाली जो है वो भाग जाती है खेलने के लिए, फिर बाद में मिलने आती है। इतनी शैतान है ये। तो वही फिर हमारी बात बूत हुई, फिर सब चीज फाइनल हो गया और फिर अब रेडी टू गो हो गए कि हम अपने घर लेके जाएंगे इन्हें। तो भाई अब आप देखो क्लिप कि हम इन्हें अपनी कार में बिठा रहे हैं और कैसे ये आप तो गेट खोलते अंदर घुस जाती है। सो अब देखो आप,
जो ले लिए हमारे गोल्डन रिट्रीवर से वो आ चुके हैं और एक बैठ गया।
अरे गोली जरा वो चढ़ गई। चढ़ जा चढ़ जा, शाबाश, आ जा गोरी, बैठ जा। या तो आप ही बैठ गए।
ये अपने आप ही
पूंछ अंदर कर।
इनको पहले से पता है।
ये रजिया पता कौन सी है?
आज मानो देख तो रजिया कौन सी है रजिया?
वो लाइट कलर वाली।
अच्छा लाइट वाली रजिया है और ये
हाँ, डार्क वाली वो है सुल्ताना।
और डार्क सुल्ताना के बच्चे है ही ना मीना।
अभी बाय करता था, अभी बाय कर रहे हैं।
तो चलते हैं फिर। और भैया ने इतने ये पाल के रखे हैं और बस ये हमारे पास इन्होंने दे ही दी कि मतलब कि मिलने के लिए आ जाएंगे वगैरह, स्पेशली इसलिए मेरे को दिए इन्होंने, नहीं तो।
नहीं तो मैं और किसी को देता ही नहीं।
तो चलो धन्यवाद भैया, चलते हैं, चलो फिर। सो दोस्तों ये सारा प्रोसेस हुआ। फिर अब हम अपनी कार में लेके मैं स्पेशल गया घर पे, फिर मैं आया, मतलब मानू को छोड़ दिया था, मैं आया स्पेशल, फिर हमने फार्म पे लेके गए। मम्मी और का रिएक्शन नहीं दिखा पाया क्योंकि भाई घर पे जाके वो सीन नहीं था, क्योंकि हमारी हेलो बीमार थी ज़्यादा, तो घर वालों को मैंने इतना नहीं दिखाया ना मैं कवर कर पाया चीज़ें बिल्कुल भी। और घर जाके मुझे पता चला अगले दिन तो हेला इतनी सीरियस हो गई थी जो आप सबको पता ही है। तो इसलिए अपनी मम्मियों से कह रहा हूँ, मेरी मम्मी ने अभी जो रिएक्शन दिया उन्होंने फर्स्ट टाइम जो इनसे मिले थे वो मैं कवर नहीं कर पाया था, बट अभी आने वाले टाइम में जल्दी आप लोग अगर कमेंट सेक्शन में कहोगे कि मम्मी से मिलाओ अपने रजिया और सुल्ताना को, तो मैं जरूर मिलाऊंगा और रिएक्शन दूंगा। और एक ये वीडियो भी बनाऊंगा ऑल my pets. अब हमारे पास इतने पेट्स हो गए हैं कि हम एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएं जिसमें मैं आपको सारे अपने डॉग्स और सारे फिशेस वगैरह सब चीज आपको दिखा सकूं। तो ऑल my pets वाली वीडियो भी दिखा सकता हूं, मैं बना सकता हूं। तो ये दो वीडियोज आप मुझे कहोगे तो मैं जरूर बनाऊंगा, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, ठीक है। सो ये हुआ भाई, ये हमारा प्रोसेस, ये इस चीज के पीछे ये कारण था, इसलिए हम लेके आए। तो बट एक और बात भाई, वो पेट मतलब रजिया सुल्ताना जब वहां से आई थी ना, तो अमित भाई की आंखों में आंसू आ गए थे। बिल्कुल भी आसान नहीं होता यार अपने बच्चों को ऐसे छोटे छोटे जितने इना मीना उतने बच्चे पाले थे वो, और आज 2 साल की हो गई है वो। 2 साल की करके देना बहुत मुश्किल बात है। यूं मानो आपकी थोर को अब हम किसी को दे पाए, दे दे, किसी फाइनेंशियल इशू या किसी फैमिली इशू की वजह से देना पड़ जाए। वो खुश नहीं थे बिल्कुल भी। जो बंदा रोने लग रहा है ना यार, तो दिख रहा है कि वो कितने इमोशनली कनेक्टेड है अपने डॉग से। इसी वजह से उनकी कॉल भी आती रहती है, वो व्लॉग्स में डेली देखते हैं तो वो खुश रहते हैं कि हाँ हमारे डॉग्स बिल्कुल सही हैं। तो ये कारण था भाई, हम इसलिए लेके आए थे। अब आपको मैं दिखा देता हूँ आपको ये वाला जो टाइप है, जैसे बैठ के मैं बात कर रहा हूँ, स्टोरी टाइम बता रहा हूँ। अगर आपको ये व्लॉग पसंद आता है तो मुझे बताओ। मेरे पास बहुत सारे किस्से हैं मेरी जिंदगी के, वो सारे करेंगे हम, बातें करेंगे, और हम फनी एनिमल मीम्स पे भी रिएक्शन कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीजें हो सकती है, आप लोग कमेंट सेक्शन में कहोगे तो हम जरूर बनाएंगे। और अब मैं आपको दिखाता हूँ हमारा थोरी, जो यहाँ बैठ के सारी बातें सुन रहा है अपनी। ये देखो, ये सारी बातें सुन रहा था अपनी। तो ये मेरा लाडला भाई है भाई, ये फुल, इसको इतने जितना पैम्परिंग इसको चाहिए हम सब करते हैं। और बाकी आपने सेटअप, अब आप एक बार मम्मी से भी मिल लो, ठीक है। सो दोस्तों अब आपको दिखा देते हैं एक बार कि ये हमारे जो मेन हॉल कह सकते हो आप, रूम कह सकते हो, ये वाला रूम जो है ना सबसे ज्यादा देखा होगा आपने, क्योंकि ये सबसे ज्यादा मस्त है हमारा।
कि तुम अगर इसी तरह मन लगा
और ये हमारी जान थोड़ी,
पैसे से
इधर से नहीं मिट्टी।
मम्मी ने लुक थोड़ा चेंज कर दिया है। ये देखो मैट वगैरह और सब ये लगाया हुआ है। और अभी यहाँ पे मम्मी, मेरी मम्मी पता क्या सुनती है,
किसी के पास पैसा आता है तो अपने साथ डर और
वो बंद कैसे हो गए? एक्चुअली मेरी mummy rich dad poor dad सुन रही थी। मैंने मम्मी को कहा कि आप सुनो, मम्मी को तो वैसे सब पता था इसके बारे में। देखो कुक्कू एफएम पे मम्मी भी सुन रही है। मम्मी सही है ना?
हाँ सही है। मैं ये अब मैंने मेरी काम वाली एक महीने की छुट्टी दे रखी है उसको, और ये मैं खुद कर रही हूँ काम, तो मैं ये काम करते हुए साथ में।
हाँ नहीं मेरा बिट्टू। तो भाई, तो कैसा लगा आपको हमारे पास रजिया सुल्ताना आई है? आप लोगों को इनके नाम कैसे लगे? अगर आप चाहते हो कि कोई नया नाम रखे तो हम नया नाम रख देंगे, है ना मम्मी?
नहीं मस्त सबको पसंद आएंगे रजिया सुल्ताना।
मस्त है। तो रजिया सुल्ताना नाम है इनका। और ये आपने इनकी स्टोरी देख ली, हमारे पास कैसे पूछे, तो ये स्टोरी थी। नेक्स्ट व्लॉग में और कुछ अलग चीज करने की कोशिश करेंगे। तो भाई इसी के साथ इस व्लॉग को एंड करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट सेक्शन में बताना नाम कैसे लगा और स्टोरी कैसी लगी रजिया सुल्ताना की।